मतलब भाई नहीं रुकना है, रुकना नहीं है। हर नौ महीने के बाद दूसरी खेती, हर एक नौ महीने के बाद दूसरी।
अगर मेरे वालिदैन Family planning किए होते तो मैं आज दुनिया में नहीं आया होता,
भाई सब कुछ अल्लाह की देन थोड़ी होती है, थोड़ा बहुत काम तो तुम्हारा भी होता है, तुम तो रुक जाओ। ऐसा सीख देता है तुम्हारा अल्लाह तुमको।
क्योंकि बच्चे को कत्ल करना बिल्कुल हराम है, क्योंकि अल्लाह सुब्हाना व तआला आपको और आपके बच्चों को रिज़्क देता है।
अस्सलामुअलैकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। गाइस, एक बार फिर doctor zakir naik साहब की एक नई वीडियो लेकर मैं आपके सामने आया हूं। उससे पहले आप देखेंगे इंडियन लिबरल किस्म की खातून khushboo Pandy मुसलमानों पर काफ़ी गुस्सा करती हुई नज़र आती है। कहती है कि ये लोग बच्चे ज़्यादा जनते हैं, इनको बच्चे कम जनने चाहिए। और कहती है कि जब मुसलमान ये कहते हैं कि हमें सब कुछ अल्लाह देते हैं, तो जब इनको नौकरी की ज़रूरत पड़ती है, कोई चीज़ की ज़रूरत पड़ती है, तो ये मोदी के पास क्यों आते हैं, या अपने हाथ उठाएं और अल्लाह से मांगें। तो गाइज, ये गलत बातें कहती हुई नज़र आती है। तो आप इसकी ये वीडियो देखिए और इसको फिर मुंह तोड़ जवाब देंगे doctor zakir naik साहब। आपने वीडियो में हमारे साथ एंड तक रहना है, वीडियो को लाइक भी कीजिएगा, शेयर भी कीजिएगा, और अगर आप नए हैं, हमारी वीडियो पहली दफ़ा देख रहे हैं, तो हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा।
क्लियर है, साफ शब्द में बात यही है कि आप पैदाइश को रोको। और इस देश में क्या हो रहा है, मतलब भाई नहीं रुकना है, रुकना नहीं है। हर नौ महीने के बाद दूसरी खेती, हर एक नौ महीने के बाद दूसरी। इन लोगों का क्या कहना है कि भाई हम जनसंख्या नियंत्रण को नहीं रोक सकते। क्यों नहीं रोक सकते? अल्लाह की देन है भाई, सब कुछ अल्लाह की देन थोड़ी होती है, थोड़ा बहुत काम तो तुम्हारा भी होता है, तुम तो रुक जाओ। कौन सा भाई जान कब शौहर जान बन जाए, कौन सी बहन जान कब बीबी जान बन जाती है, वो तो भाई उन लोग के हाथ में है। जनसंख्या नियंत्रण नहीं करना है क्योंकि अल्लाह की देन होती है। तुम अल्लाह के नाम पर पत्थरबाजी कर रहे हो, तुम अल्लाह के नाम पर बम फेंक रहे हो, अल्लाह अकबर नाम लेके तुम दंगा कर रहे हो। क्या है, अल्लाह तुम्हें यही बताता है, ऐसा सीख देता है तुम्हारा अल्लाह तुमको। इन इनकी अल्लाह की देन है। तो भाई अगर तुम्हारी तुम्हें बच्चा पैदा करना अल्लाह की देन है, उनको खाना देना भी तुम्हें अल्लाह दे ही देता है, तो एक काम करो, हाथ ऐसे करो और बोलो अल्लाह तुम हमें नौकरी भी दे दो, हमें मोदी की ज़रूरत नहीं।
कुरान की आयत है सूरह अनाम की सूरा नंबर छः आयत नंबर एक सौ इक्यावन, उसका तर्जुमा है कि आप लोग आप अपने वालिदैन से अच्छा सलूक करो और आप अपने बच्चे का कत्ल मत करो, क्योंकि बच्चे को कत्ल करना बिल्कुल हराम है, क्योंकि अल्लाह सुब्हाना व तआला आपको और आपके बच्चों को रिज़्क देता है। ये कुरान की आयत है। जो बच्चे का कत्ल करना हराम है। जहाँ तक कि Family planning का सवाल है, ये बड़ा it's a very big concept of family planning. ये Family planning के जो मेथड है, फॉर एग्जांपल परमानेंट मेथड, क्योंकि आप डॉक्टर है मैं कह सकता हूँ, ट्यूबेक्टॉमी या वेजेक्टॉमी या नसबंदी, ये परमानेंट मेथड सारे लोग तस्लीम करते हैं कि हराम है।
उसमें कोई दो राय नहीं। अबॉर्शन हराम है क्योंकि बच्चों का कत्ल करना हराम है, तो इसमें कोई दो राय नहीं कि जहाँ तक कि Family planning का सवाल है, वैसेक्टॉमी, ट्यूबेक्टॉमी या अबॉर्शन बिल्कुल हराम है। सिर्फ उस टाइम अलाउड है जब माँ की जान अगर खतरे में है। If the mother had multiple caesarean section, माँ को कई सिजेरियन सेक्शन हुए, चीर के बच्चे को निकालने पड़ता है, और अगर और एक बच्चा होने के वजह से उसके जान को खतरा है, या मिसाल के तौर पे माँ को दिल की बीमारी है और एक बच्चा पैदा होने के वजह से उसकी जान खतरे में हो सकती है, तो माँ की जान बचाने के लिए कोई भी टाइप की Family planning अलाउड है इस टाइम, क्योंकि माँ की ज़िंदगी बहुत अहम है। इसके अलावा all types of permanent method हराम है। जो इख्तिलाफ है वो टेम्परेरी मेथड में है, टेम्परेरी मेथड। और सबसे कॉमन टेम्परेरी मेथड है जो कॉपर टी है, जो आप जानते हैं डॉक्टर होने के नाते, कॉपर टी है। मैं जब मेडिकल कॉलेज में था, हमें पढ़ाया जाता था copper T is a contraception. अभी पता चला कॉपर टी contraception नहीं है, it's a contra implantation. Copper T क्या करती है? Zygote is already form, the ovum and the sperm have already joined to form the zygote. The zygote is prevented to cling on the uterine wall. So it is rather a contra implantation rather than a contraception. The conception has already taken place. तो कॉपर टी में contraception नहीं होता है, कॉन्ट्रा इम्प्लांटेशन होता है। If you let your imagination go bit ahead, it is nothing but early abortion, जो हराम है। वो अबॉर्शन ही है, लेकिन अर्ली अबॉर्शन है, कॉन्ट्रा इम्प्लांटेशन। तो बहुत से मुसलमान अनजाने में समझते contraception of copper T is allowed और इस्तेमाल करते जो बिल्कुल हराम है, इसमें कोई दो राय नहीं। ओसी पिल जब आप लेते हैं, जो कुरान की आयत है सूरह रूम की सूरा नंबर तीस आयत नंबर तीस में, कि do not change the physiology of the body. तो when you take contraceptive pills, any doctor will tell you it has various side effects, various, it is detrimental to health. जो डिफरेंस ऑफ ओपिनियन है वो टेम्परेरी मेथड में है, बाकी के temporary method, condoms etcetera. But मेरा सवाल ये है, मेरा सवाल ये है कि आप contraception क्यों इस्तेमाल करना चाहते हैं, आप Family planning क्यों करना चाहते हैं? ये सवाल है सबसे अहम सवाल। और इसके दो वजह हो सकती है, सिर्फ दो। सारे वजह को इकट्ठा करेंगे तो दो ग्रुप में आप बांट सकते हैं। एक ग्रुप क्योंकि वो इंसान शायद गरीब है और बच्चे की परवरिश नहीं कर सकता, या दूसरी वजह कि वो चाहता है कि अपने बच्चे को अच्छी से अच्छी तालीम दे, तो बीच में स्पेसिंग होना चाहिए। मैं मेरे बच्चों को डॉक्टर बनाना चाहता हूँ, तो you know अगर एक के बाद एक जल्दी होंगे फटाफट तो मुश्किल है, मैं ज़रा तीन साल चार साल पाँच साल बाद दूंगा। ये दो वजह हो सकते हैं। मैं आपको ये कहना चाहता हूँ कि मैं मेरे वालिदैन की पांचवी औलाद हूँ, पांचवी औलाद, फिफ्थ। अगर मेरे वालिदैन Family planning किए होते तो मैं आज दुनिया में नहीं आया होता।
Am I a boon or a bane for society? क्या मैं माशरे पे बोझ हूँ कि फ़ायदेमंद हूँ? और लोग कहते हैं कि डॉक्टर सबसे अच्छा पेशा है। अच्छा पेशा अल्हम्दुलिल्लाह, लेकिन मैंने वो पेशा छोड़ के और अच्छे पेशे के लिए आया। जिस तरह अल्लाह ताला फरमाते सूरह फुस्सिलत में सूरा नंबर इकतालीस आयत नंबर तैंतीस में, वमन अहसनु क़ौलन मिम्मन दआ इलल्लाहि व अमिल सालिहन व क़ाला इन्ननी मिनल मुस्लिमीन। कौन वो शख्स है बात करने में बेहतर, वो शख्स जो लोगों को अल्लाह की तरफ बुलाता है।
बड़ी बात है माशाल्लाह।
तो मैंने मेरे डॉक्टरी पेशे को छोड़ दिया हूँ और बेहतर पेशे के लिए। अगर मेरे वालदैन, मेरे वालदैन, मेरे वालिद और वालदा, माँ और बाप Family planning करते तो मैं दुनिया में नहीं आता था। लेकिन इस्लाम में हर प्रॉब्लम का सल्यूशन है। जैसा मैंने कहा दो चीज़ें वह है, एक है कि लोग गरीब है, तो इस्लाम में इसका सल्यूशन है ज़कात। जैसा मैंने कह चुका हूँ अपनी तकरीर में कि हर अमीर आदमी जिसके पास पचासी ग्राम सोना से ज़्यादा सोना है या उतनी दौलत है, उसे अढ़ाई टका ज़कात देना चाहिए हर साल। हर अमीर इंसान ज़कात देगा तो गुर्बत धरती से मिट जाएंगी, कोई भी शख्स भूखा नहीं मरेगा। अगर कोई शख्स के पास पैसा कम है वो ज़कात ले सकता है, प्रॉब्लम क्या है? और जो लोग कह रहे हैं कि स्पेसिंग करना चाहिए, ये एक माल्थ्यूसियन थ्योरी थी। आप जानते हैं कि Malthusian theory that the crop is inversely proportional to the population, यानी जितना पॉपुलेशन है उतना खतरा है आपके खाने के लिए। Theory has been disproved. ये आप देखेंगे, ये सिर्फ हिंदुस्तान में जो पॉपुलेशन प्रॉब्लम है, बाकी ममालिक में पॉपुलेशन is a बून। आप अमेरिका में जाएंगे, जितने ज़्यादा बच्चे आपके पास है उतना कम टैक्स आपको देने का। पता है आपको?
<laughs>
यंग यंग छोटे छोटे बच्चे पहनते हैं, I am my father's tax saver, मैं मेरे वालिद की टैक्स की बचत करता हूं। जितने ज़्यादा बच्चे उतना कम टैक्स। आप ऑस्ट्रेलिया में जाओ, जितने ज़्यादा बच्चे उतनी पैसे गवर्नमेंट देती है आपको हर साल, दस हज़ार, पंद्रह हज़ार, बीस हज़ार, जितने ज़्यादा बच्चे उतने पैसे गवर्नमेंट देती है। क्यों? Population is a boon, it is not a bane. Population जितने ज़्यादा लोग उतना फ़ायदा, आप समझ रहे? और धरती का सिर्फ थर्टी परसेंट इस्तेमाल होता है, seventy percent of the land is not being utilised. तो पॉपुलेशन अगर डबल ट्रिपल भी होगी तो भी कोई नुकसान नहीं। वो प्रॉब्लम है गवर्नमेंट के पास कि गवर्नमेंट को इंसान को सही तरीके से इस्तेमाल करने नहीं आता है, तो हम कहते हैं हम दो हमारे दो, एक के बाद अभी नहीं, दो के बाद कभी नहीं।
तो ये प्रॉब्लम है कि हमें गवर्नमेंट लॉज को बदलना चाहिए। Population is never a problem, it is a boon. किस तरीके से इंसान को इस्तेमाल करके देश को बढ़ाना चाहिए वो इंपॉर्टेंट है रादर देन Family planning. और आप जानेंगे कि अल्लाह सुबहाना व तआला ने दो बार कुरान मजीद में इसके बारे में जिक्र किया है। एक है सूरा इसरा सूरा नंबर सत्रह आयत नंबर इकतीस, और दूसरी आयत जो मैंने पेश किया सूरा अनाम सूरा नंबर छः आयत नंबर एक सौ इक्यावन में। पहले जगह अल्लाह ताला कहते कि आप अपने बच्चों का कत्ल मत करो, क्योंकि अल्लाह सुबहाना व तआला आपको भी रिज़्क देगा, आपके बच्चों को भी रिज़्क देगा। पहले सूरह अनाम सूरा नंबर छः आयत नंबर एक सौ इक्यावन में आपको भी रिज़्क देगा, आपके बच्चे को भी देगा। दूसरी आयत में सूरह इसरा में सूरा नंबर सत्रह आयत नंबर इकतीस में अल्लाह ताला फरमाते बच्चों का कत्ल मत करो, अल्लाह ताला रिज़्क बच्चे को भी देंगे आपको भी देंगे। अभी यहाँ अदला बदली हो जाती। पहले आयत में कहा गया कि आपको रिज़्क देंगे आपके बच्चे को भी, दूसरे आयत में कहा गया आपके बच्चे को भी रिज़्क देंगे आपको भी देंगे। मानी तो एक है, लेकिन अल्लाह सुबहाना व तआला हर कुरान का अल्फाज का एक वज़न है। अगर आप तहकीक करेंगे तो ये पता चलता है कि पहली आयत खुसूसन गरीबों के लिए है। आप अगर समझते कि और एक बच्चा होगा तो मैं भी मरूंगा बच्चा भी मरेगा, खाने पीने के वालदे है, और एक बच्चा होगा तो मैं भी मरूंगा बच्चा भी मरूंगा। अल्लाह ताला कहते फिक्र मत करो, अल्लाह ताला आपको भी रिज़्क देंगे आपके बच्चे को भी। वो दूसरी आयत अमीरों के लिए कि मैं चाहता हूँ कि you know तीन चार साल बाद मैं मेरे बेटे को इंजीनियर बनाऊंगा, मैं मेरे बेटे को डॉक्टर बनाऊंगा, तो मैं चाहता हूँ कि कम बच्चे हो। तो अल्लाह ताला कहता है अल्लाह ताला रिज़्क आपके बच्चे को भी देता है आपको भी देता है। Order is interchanged. और मैं मिसाल दिए, आप देखेंगे जितने नोबेल प्राइज़ विनर है, ये ज़रूरी नहीं कि वो एक ही बच्चे थे अपने वालिदैन के नोबेल प्राइज़ मिला, तो ये गलत फहमी है। और अल्लाह सुबहाना व तआला नेचुरल Family planning दे चुका है। इस्लाम में नेचुरल Family planning है जो कुरान की आयत है, सूरह लुक़मान सूरा नंबर इकतीस आयत नंबर चौदह, कि माँ ने अपने बच्चे को दो साल तक दूध पिलाया। और आप डॉक्टरों ने के नाते जानते होंगे कि जब माँ अपनी छाती का दूध बच्चे को पिलाती है तो उसको लैक्टेशन अमेनोरिया होता है, मतलब उसको और एक बच्चा पैदा होना बहुत मुश्किल है। ये अल्लाह सुबहाना व तआला नेचुरल Family planning कर चुका है, लेकिन अफसोस की बात है कि आज की ख़वातीन ब्रेस्ट फीडिंग में नहीं मानते क्योंकि उनका फिगर ख़राब होता है। सबसे अच्छी चीज़ बच्चे के लिए माँ का दूध, कोई भी नेस्ले कोई भी मिल्क पाउडर उसकी बराबरी कर ही नहीं सकता है। तो अल्लाह has given natural method of family planning. मैं जानता हूं कि ये सौ फीसद सेफ नहीं है, इसीलिए कुरान मजीद की एक आयत है सूरह इमरान सूरा नंबर तीन आयत नंबर चौपन में, मकरू मकरल्लाह वल्लाहु खैरुल माकिरीन। उन्होंने प्लान किया और प्लॉट किया, अल्लाह सुबहाना व तआला ने भी प्लान किया, और अल्लाह सुबहाना व तआला सबसे अच्छा माहिर है प्लानिंग में।